प्रशासन द्वारा कारवाई करने की मांग कर रहा है और उनके घर पर बुल्डोजर चलवाने की गुहार लगा रहा है सत्रप्रकाश का बेटा देवेश तो प्रशासन को दो दिन का अल्टिमेटम दे चुका है कि अगर फ्रेमचन परिवार पर कारवाई नहीं हुई तो वो अपने प्रिता का ब्रह्म भोज नहीं करेगा देवरिया कान बड़ा था तो इस पर सियासत भी खोब हो रही है आई दिन कोईन कोईन नेता मंतरी अपने फाइदे के लिए दोनों परिवारों से मिलने पहुँच जाते हैं इसी कड़ी में गुरुवार को देवेश दुबे से मिलने प्रदेश के कृषी मंतरी सूर्प्रताब शाही पहुँचें जिनसे कुछ देर बात करने के बाद देवेश भावुख हो गया और फूट फूट कर रोने लगा उसने मंतरी के पैर तक पकड़ लिये और बिलक बिलक कर रोने लगा रोते हुए देवेश ने मंतरी जी से कहा कि सिर्फ आश्वासन मिल रहा है कारवाई कराईए मेरे पूरे परिवार को खत्म कर दिया गया अभी तक कुछ नहीं हुआ शेहर के देवरिया रामनात महले में रह रहे देवेश से मिलने के लिए प्रदेश के क्रशी मंतरी सूर्य प्रताप शाही पहुँचे थे साथ में विदायक जैप्रकास निशाद पहुचे थे देवेश इनके सामने फूट फूट कर खूब रोया और अपनी दिल की बात भी कही उसने कहा कि 11 दिन का समय गुजर गया है लेकिन अभी तक केवल आशवासन मिल रहा है आप ही मेरे माबाप मेरा भाई पूछ रहा है कि मम्मी पापा कहा है मैं जूट बोल कर सांतवना दे रहा हूँ उसने कहा कि मंत्री जी आरोपियों का अंकाउंटर कराईए तभी कलेजे को ठंड़त मिलेगी मंत्री ने हर संभव मदद करने का आशवासन दिया है और कहा है कि सरकार आरोपियों के खिलाफ सक्त का रवाई करेगी हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना